हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel veer buildhouse में एक और नए वीडियो लेक्चर साथ। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं चार इंच की दीवार बनाते समय हमें कौन-कौन सी बातें ध्यान रखना चाहिए। ये गलती अगर आप कर देते हैं तो बहुत ज़्यादा समस्याएं हो जाती है या हो सकती है। इन गलती से कैसे बच सकते हैं आप, ये वीडियो में हम आज बात करेंगे, समझेंगे। इस घर की आप प्लानिंग देखेंगे जिसमें चार इंच की जो दीवार है इनको किस तरह से बना रहे हैं, कोपिंग क्या है, ये सारी बातें हम आज की वीडियो में देखेंगे। सीधे वीडियो में चलने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए। ये देखिए नौ इंच की दीवार है हमारे पास। ये जो नौ इंच की दीवार है इसमें हमने कहीं भी ये इस तरीके का, यानी कि आप देखेंगे ऊपर जो डीपीसी दिखाई दे रहा है ये आपको, इसे कोपिंग कहते हैं। कोपिंग जो है ये हमने बाकी नौ इंच की दीवार में नहीं किए, लेकिन चार इंच में किए हैं। अब देखिए चार इंच में अगर आप कर रहे हैं कोपिंग तो आपको क्या रखना है यहाँ पर ध्यान कि कभी भी आपकी जो दीवार है वो तीन फीट तीन फीट की हाइट पर आती है आपकी, तो तीन फीट की हाइट के बाद आपको कोपिंग करना ही करना है। और यहाँ पर आप देखेंगे जैसे कि साइड में, तो एक कोपिंग में आपको क्या चीज़ ध्यान रखना है, कोपिंग में आपको दो दस एम एम के सरिया डालना है। कुछ जगह एक भी डालते हैं तो आपको मिनिमम दो सरिया तो यूज़ करना ही है। और इसे कंक्रीट से किया जाता है। इसे कुछ लोग शायद टाई बीम भी कहेंगे और अलग-अलग जगह पे अलग-अलग नामों से कहते हैं इसे। तो ये एक प्रकार से कोपिंग है जिसे हम तीन फीट के हाइट के बाद देते हैं, जिससे कॉलम से कॉलम में कनेक्ट हो। सबसे इसका इम्पोर्टेंट काम ये है। अब एक कॉलम दूसरे तरफ है, उसके बाद सेकंड कॉलम, जैसे कि कॉलम से कॉलम में कनेक्ट होने में ये यहाँ पर बहुत अच्छा बॉन्ड बना लेता है, जिससे इसमें मजबूती बनी रहती। लेकिन नौ इंच की है तो उसमें ज़रूरत नहीं पड़ती, चार इंच की सिर्फ पार्टीशन के लिए यूज़ करते हैं, जो कि कभी-कभी डेंजर भी हो जाती। तो इसमें ध्यान रखें आप, तीन फीट पर देना है आपको, कोपिंग ज़रूर देना है। और ये अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो कुछ आपको तीन फीट में कितने आ रहे हैं ये आपकी ब्रिक के साइज़ पर डिपेंड करेगा। कोपिंग ज़रूर करें, ये ज़रूर दें आप। और अगर जैसे कि मान लीजिए नहीं दे रहे हैं तो दिक्कत हो सकती है इन फ्यूचर आपको। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए हैं अगर आप तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी अन्य टॉपिक के साथ, तब तक के लिए थैंक यू.